नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में पारा टीचर और स्टूडेंट यूनियन के विरोध से पहले सीएम आवास के बाहर धारा 144 लागू। Jharkhand में समान काम के लिए समान वेतन की मांग और अन्य कई मांगों को लेकर पारा टीचर आज सीएम आवास का घेराव करने पहुंचे हैं। बता दें, टीचर्स एसोसिएशन के अलावा स्टूडेंट यूनियन भी अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। आज सुबह सीएम हेमंत सोरेन के आधिकारिक आवास के बाहर धारा 144 लागू कर दिया गया है। मौके पर पुलिस बल की भी तैनाती कर दी गई है। आवास के बाहर 200 मीटर के दायरे में धारा 144 लागू किया गया है। बता दें, पारा शिक्षक शनिवार को मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने पहुंचे। एकीकृत सहायक शिक्षक संघर्ष मोर्चा अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर रहा है। प्रदेश में पाँच साल बाद पारा शिक्षक आंदोलन के लिए Ranchi में जुट रहे हैं। बता दें, मोर्चा के संजय दुबे ने बताया है कि मुख्यमंत्री आवास के घेराव करने के लिए प्रदेश भर से शिक्षक मोराबादी में जुटे। शिक्षक वहां से जुलूस निकालेंगे और सीएम आवास के घेराव के लिए जाएंगे। ग्यारहवीं रिजल्ट में सुधार की मांग को लेकर गिरिडीह में धरना। इंटर ग्यारहवीं की परीक्षा परिणाम जारी होने के बाद गिरिडीह जिले के कई छात्र छात्राओं को काफ़ी कम अंक प्राप्त हुआ है, जिसके बाद लगातार छात्र छात्राएं परीक्षा परिणाम सुधार करने की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। बता दें, इसी कड़ी में आज अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के नेतृत्व में सैकड़ों की संख्या में छात्र छात्राएं पपरवा टांड़ स्थित नए समाहरणालय पहुंचे और यहां घेराव कार्यक्रम किया। तमाम छात्र छात्राएं अभाविप के नेतृत्व में समाहरणालय के मुख्य गेट के समक्ष धरना पर बैठकर जमकर नारेबाजी की। हंगामे और नारेबाजी की सूचना मिलने के बाद एसडीएम विशाल दीप खलखो, प्रशिक्षु IAS Utkarsh Kumar, SDPO Anil Kumar Singh, BDO Dilip Mahato, DEO Neelam Eileen Toppo, Mufsil थाना प्रभारी कमलेश पासवान, नगर थाना प्रभारी आरएन चौधरी समेत भारी संख्या में पुलिस बल के जवान समाहरणालय पहुंचे और हंगामा कर रहे छात्र छात्राओं की मांग को जल्द पूरा करने का आश्वासन देते हुए समझाने का प्रयास किया है। अमीषा पटेल ने Ranchi की अदालत में किया सरेंडर। बॉलीवुड को कहो ना प्यार है और गदर जैसी सुपर डुपर हिट फिल्में देने वाली अभिनेत्री अमीषा पटेल ने आज Ranchi की अदालत में सरेंडर कर दिया है। बता दें, कोर्ट ने उन्हें दस हजार रुपये के मुचलके पर अग्रिम जमानत दे दी है। अमीषा पटेल को 21 जून को फिर से कोर्ट में हाजिर होने के लिए कहा गया है। बता दें, अमीषा पटेल 17 जून 2023 को करीब 12 बजे चेहरा ढककर Ranchi सिविल कोर्ट पहुंची। मीडिया ने उनसे बात करने की कोशिश की, लेकिन अभिनेत्री ने एक शब्द भी नहीं कहा।
बता दें, Ranchi के फिल्म निर्माता अजय कुमार सिंह ने अमीषा पटेल पर धोखाधड़ी, धमकी देने और चेक बाउंस का आरोप लगाया है। दरअसल फिल्म बनाने के लिए उसने अमीषा को अढ़ाई करोड़ रुपए दिए थे। फिल्म नहीं बनी तो उसने अपना पैसा मांगा। अमीषा पटेल ने चेक के जरिए पैसा का भुगतान किया, लेकिन चेक बाउंस हो गया, जिसके बाद मामला कोर्ट में पहुंचा और बॉलीवुड एक्ट्रेस को कोर्ट में सशरीर हाजिर होना पड़ा। देवघर dumka में गर्मी से दो लोगों की मौत। Jharkhand में देह झुलसा देने वाली गर्मी ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है। शुक्रवार को राज्य के कुछ जिलों का तापमान 44 डिग्री तक पहुंच गया था। इसी भीषण गर्मी में देवघर dumka में दो लोगों की मौत हो गई। बता दें, पहला मामला dumka के रानीश्वर प्रखंड के आसनबानी का है, वहीं दूसरा मामला मधुपुर का है। भीषण गर्मी और लू चलने से आसनबानी में शुक्रवार को पैंसठ वर्षीय वृद्ध की मौत हो जाने का मामला प्रकाश में आया है। जानकारी के अनुसार शख्स का नाम जयंती मंडल बताया जा रहा है। गोड्डा बनेगा राज्य का पहला green station. Amrit Bharat project के तहत गोड्डा रेलवे स्टेशन राज्य का पहला ग्रीन स्टेशन के रूप में विकसित होगा। बता दें, गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे के प्रस्ताव पर रेल मंत्रालय ने इसी वर्ष बजट में गोड्डा स्टेशन को अमृत भारत प्रोजेक्ट में शामिल करते हुए 50 करोड़ रुपए स्वीकृत किया है। गोड्डा स्टेशन में अमृत भारत प्रोजेक्ट का काम शुरू हो चुका है। नई डिजाइन के अनुसार स्टेशन में पेड़ पौधे, घास व फूल पत्ती पर्याप्त रहेंगे। बता दें, गोड्डा स्टेशन में आने वाले यात्रियों को पार्क की अनुभूति होगी, यात्रियों के लिए बैठने की सुविधाएं भी होगी। मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना लोगों के लिए हो रही वरदान साबित। सीएम हेमंत सोरेन ने बेरोजगार युवाओं के बीच स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना की शुरुआत की थी। अब ये योजना लोगों के लिए वरदान साबित हो रही है। इस योजना के माध्यम से न सिर्फ वो खुद मालिक बन अच्छी कमाई कर रहे हैं, बल्कि दूसरों को रोजगार भी दे रहे हैं। बता दें, इसी का परिणाम है कि पूर्वी सिंहभूम के 940 युवाओं को इस योजना का लाभ मिला है। उनके बीच स्वरोजगार हेतु छह पॉइंट दो छः करोड़ रुपए की राशि निर्गत हुई है। उसी तरह dumka के छह सौ सत्तावन युवाओं को इस योजना से जोड़ा गया और स्वरोजगार के लिए उन्हें ग्यारह पॉइंट छः छः करोड़ रुपए ऋण दिया गया है। Jharkhand रूरल हेल्थ मिशन ने सीएचओ के 1400 पदों पर निकाली वैकेंसी। मेडिकल के क्षेत्र में रोजगार की तलाश करने वालों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल Jharkhand रूरल हेल्थ मिशन ने 1400 पदों पर बम्पर वैकेंसी निकाली है। सभी की नियुक्ति कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के पद पर अनुबंध के तौर पर होगी। बता दें, अनुबंध की अवधि एक साल है। इसके बाद जरूरत के अनुसार कॉन्ट्रैक्ट की सीमा घटाई या बढ़ाई जा सकती है। इस पद पर आवेदन करने वालों के पास किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से बीएससी नर्सिंग की डिग्री होना अनिवार्य है। इस पद पर चयनित होने वाले अभ्यर्थियों को अधिकतम पच्चीस हज़ार रुपये प्रति माह व कम से कम पंद्रह हज़ार रुपये प्रति माह सैलरी मिलेगी। हालांकि कार्य क्षेत्र में आपके प्रदर्शन के अनुरूप आपकी सैलरी बढ़ाई जा सकती है। वहीं सरकारी नियमानुसार दिव्यांग स्टूडेंट को आयु सीमा में छूट भी मिलेगी।
स्टीफन मरांडी की बिगड़ी तबीयत, उड़ीसा में भर्ती। पाकुड़ जिले के महेशपुर विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रोफेसर स्टीफन मरांडी को शुक्रवार को इमरजेंसी में उड़ीसा के संबलपुर स्थित बुरला हॉस्पिटल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया। बता दें, विधायक स्टीफन मरांडी की तबीयत फिलहाल ठीक बताई जा रही है। इस दौरान अस्पताल में उनकी बेटी उपासना मरांडी भी साथ हैं। उन्हें बेहतर इलाज के लिए चेन्नई अपोलो ले जाने पर विचार किया जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार विधायक स्टीफन अंसारी अपनी स्वास्थ्य जांच कराने को लेकर सीएमसी वेलोर गए हुए थे। वह सीएमसी वेलोर में स्वास्थ्य जांच कराकर 15 जून को ट्रेन से वापस Jharkhand लौट रहे थे। इसी दौरान वातानुकूलित डिब्बे में ठंड लगने के कारण 16 जून को उन्हें सांस लेने में परेशानी होने लगी। मॉडल से लव जिहाद मामले में पुलिस को मिला अहम सबूत। Ranchi जिले के गोंदा थाना की पुलिस ने लव जिहाद के मामले में गिरफ्तार आरोपी तनवीर को जेल भेज दिया है। पुलिस शुक्रवार को अररिया से आरोपी को लेकर गोंदा थाना पहुंची। पुलिस का दावा है कि आरोपी ने पूछताछ में धर्म परिवर्तन कराने की बात स्वीकार की है। आरोपी तनवीर दबाव बनाकर मॉडल से शादी करना चाहता था, लेकिन पीड़िता नहीं मान रही थी। पुलिस का कहना है कि मामला सामने आने के बाद तनवीर अपने दोस्त के पास अररिया गया था। वह वहां से नेपाल भागने की तैयारी कर रहा था, लेकिन इससे पहले पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। Cm Hemant का निर्देश, कोई बुजुर्ग पेंशन से ना हो वंचित। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सभी जिलों के उपायुक्तों को सख्त निर्देश दिए हैं कि कोई भी बुजुर्ग वृद्धा अवस्था में पेंशन से वंचित नहीं होना चाहिए। उन्होंने इस संबंध में सभी उपायुक्तों को 30 जून तक राज्य सरकार को रिपोर्ट देने को कहा। उन्होंने ये निर्देश शुक्रवार को महिला एवं बाल विकास तथा सामाजिक सुरक्षा विभाग की समीक्षा के क्रम में दिया है। मुख्यमंत्री ने इस पर चिंता प्रकट करते हुए कहा है कि राज्य के कुछ क्षेत्रों में दिव्यांगता के मामले बढ़ रहे हैं। लोगों में दिव्यांगता क्यों बढ़ रही है, इसका अध्ययन कराया जाए। साथ ही किन किन क्षेत्रों में दिव्यांगता के मामले अधिक आ रहे हैं, इसकी मैपिंग कराने के निर्देश सभी उपायुक्तों को दिए ताकि इसे रोकने की दिशा में आवश्यक कदम उठाया जा सके। गिरिडीह के छात्रों ने फूका बगावत का बिगुल, समाहरणालय घेराव की नारेबाजी। Jharkhand बोर्ड इंटर ग्यारहवीं का परीक्षा परिणाम जारी कर दिया गया, लेकिन रिजल्ट प्रकाशित होने के बाद से ही छात्र छात्राओं में रोष देखने को मिल रहा है। बता दें, Ranchi में कई छात्रों ने Jharkhand अधिविद्य परिषद कार्यालय में आवेदन दिया। अब इसका विरोध प्रदर्शन गिरिडीह जिले में भी देखने को मिल रहा है। छात्र छात्राएं शिक्षकों पर कम अंक देने का आरोप लगा रहे हैं। उनकी मांग है कि जल्द से जल्द कॉपियों को फिर से जांच कर परिणाम प्रकाशित करने की मांग कर रहे हैं। इसी कड़ी में आज अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के नेतृत्व में सैकड़ों की संख्या में छात्र छात्राएं गिरिडीह के पपरवा टांड स्थित नए समाहरणालय का घेराव किया और जमकर नारेबाजी की है।
विद्यालयों में महीने में एक दिन स्पोर्ट डे मनाया जाए। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य की योजनाओं को लेकर विभागों के प्रधान सचिव सचिव की उपस्थिति में जिलों के उपायुक्तों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। इस दौरान गांवों में खेल मैदान विकसित किए जाने की बात कही। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा है कि पंचायतों के बाद अब वैसे गांवों को चिन्हित करें जहां ज़्यादा आबादी है और वहां वीर शहीद पोटो हो खेल विकास योजना के तहत खेल मैदान विकसित किए जाएं, ताकि सरकार ने खेल गतिविधियों को बढ़ावा देने की जो योजना बनाई है उसका बेहतर तरीके से क्रियान्वयन हो सके। शिक्षा विभाग के साथ समन्वय स्थापित कर स्कूलों में पढ़ाई कर रहे छात्र छात्राओं जो खेल में रुचि रखते हैं वैसे खिलाड़ियों को स्पोर्ट किट्स उपलब्ध कराया जाए। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.